हेलो दोस्तों, मैं सोनाली सिंह आप सभी का स्वागत करती हूं अपने यूट्यूब चैनल पर। और आज की इस वीडियो में हम करने वाले हैं muhavare पर वीडियो पार्ट थ्री, ठीक है। इससे पहले वाला वीडियो अगर आपने नहीं देखा है पार्ट वन और पार्ट टू, तो मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, फटाफट से जाइए और उन वीडियोस को वॉच कर लीजिए। और ये वीडियो भी आप पहले वॉच कर सकते हैं क्योंकि muhavare में कोई भी सीक्वेंस नहीं होता, बस आपको muhavare को समझना और उसके अर्थ को याद रखना होता है। तो देखिए वीडियो को शुरू करेंगे। आपको संयम बना के रखना है, पेशेंस बना के रखना है ताकि आप वीडियो में अंत तक बने रह सकें और एक एक muhavare को और उसके अर्थ को समझ सकें। हर कॉम्पिटिटिव एग्जाम में इस बुक से कोई ना कोई क्वेश्चन ज़रूर आते हैं। चलिए शुरू करते हैं। और पहला मुहावरा आपको स्पेस पर दिख रहा है, चांदी काटना, ठीक है, जिसका अर्थ होता है आनंद से जीवन बिताना। चांदी काटना, आनंद से जीवन बिताना। सेकंड है चांदी का जूता, रुपयों का जोर। आपने कई बार सुना होगा भाई उसका तो चांदी का जूता है, इसका मतलब सच में तो चांदी का जूता नहीं होगा, रुपए का जोर, पैसों का जोर, ठीक है। चूड़ियाँ पहनना, स्त्री की सी असमर्थता प्रकट करना। आप किसी कहीं ना कहीं आपने सीरियल में या फिर मूवीज़ में सुना होगा चूड़ी पहनने का मतलब ये नहीं है सच में कोई चूड़ी पहन लेता है, स्त्री की सी असमर्थता प्रकट करना। लेकिन ये बात अलग है कि आज के टाइम में स्त्री कहीं से भी असमर्थ नहीं है, बल्कि पुरुष पुरुषों से भी आगे हैं। अगला है यहाँ पर छक्के छुड़ाना, खूब परेशान करना, छठी का दूध याद दिलाना, सुख भूल जाना, छाती पर मूंग दलना या फिर कोदो दलना, कष्ट देना, छः पाँच करना, आनाकानी करना, छप्पर फाड़ कर देना, बिना परिश्रम के देना, ठीक है। आगे है इसमें छाती पर सांप लोटना, किसी के प्रति दहा, छोटी मुंह बड़ी बात, योग्यता से बढ़कर बोलना, छाती पर पत्थर रखना, असह्य दुख को दिल में ही दबा लेना। आगे है इसमें जड़ उखाड़ना, पूर्ण नाश करना, जंगल में मंगल करना, शून्य स्थान को भी आनंदमय कर देना, जबान में लगाम ना होना, ठीक है, बिना सोचे समझे बोलना। जो व्यक्ति बिना सोचे समझे बोलता है उसके लिए शब्द का, इस muhavare का प्रयोग किया जाता है। आगे है जी का जंजाल होना, अच्छा ना लगना, ज़मीन का पैरों तले से निकल जाना, सन्नाटे में आना, ज़मीन चूमने लगा, धाराशाही होना, जान खाना, तंग करना, ठीक है, जी टूटना, दिल टूटना, जी लगना, मन लगना, जी खट्टा होना, खराब अनुभव होना, जलती आग में तेल डालना, झगड़ा बढ़ाना, ठीक है। आगे बढ़ेंगे। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है कर दीजिए, क्योंकि हमारे चैनल पे lucent सामान्य हिंदी की पूरी की पूरी प्लेलिस्ट अवेलेबल है। आगे है जहर उगलना, चुभने वाली बात कहना, जीती मक्खी निगलना, जानबूझकर बेईमानी या फिर कोई अशोभनीय कार्य करना, यानी कि पता है फिर भी आप गलत काम कर रहे हैं, इसका मतलब मतलब आप जीती मक्खी निगल रहे हैं।
कोई, चलिए तो यही हो गया, इसी का अर्थ यहाँ से है। ज़मीन आसमान एक करना, बहुत उपाय करना, जी चुराना, कोशिश ना करना, जान पर खेलना, प्राण संकट में डालना, ठीक है। आगे इसमें झ वाले झाड़ मारना, घृणा करना, टका सा जवाब देना, फ़ौरन अस्वीकार कर देना यानी कि एक्सेप्ट ना करना, टका सा मुंह लेकर रह जाना, लज्जित होना, टटी की आड़ में शिकार खेलना, छिपकर बुरा काम करना, टांग अड़ाना, दखल देना, टाट उलटना, व्यापारी का अपने को दिवालिया घोषित कर देना, ठीक है। टाट उगलने का मतलब होता है कोई व्यापारी है उसने अपने आप को दिवालिया घोषित कर दिया है। टेढ़ी खीर, कठिन काम, टेटे पोपो, व्यर्थ हल्ला करना, ठीक है। हिंदी भाषा है और ऐसे शब्द आपको देखने को मिल ही जाते हैं। आम बोलचाल की भाषा होती है ये और मुहावरे भी यहीं से बनते हैं। टुकड़ों पर पलना, दूसरों की कमाई पर गुजारा करना, ठन ठन गोपाल, मूर्ख, गरीब, कुछ नहीं, ठगासा यानी कि भौचक्का सा। आगे है इसमें डूबते को तिनके का सहारा, संकट में पड़े को थोड़ी सी मदद, डींग हाँकना, शेखी भगाड़ना, बढ़ चढ़कर बातें करना, डेढ़ चावल की खिचड़ी पकाना, इसका अर्थ होगा अलग अलग होकर काम करना, ठीक है। इसी पेज पर ऊपर की तरफ देखेंगे यहाँ पर जी। डोरी ढीली करना, संभाल कर काम ना करना, ठीक है। ढील देना, अधीनता में ना रखना, ढेर करना, मार कर गिरा देना, ढेर हो जाना, मर जाना, दोनों में थोड़ा सा ही फ़र्क है। ढोल पीटना, जाहिर करना, तह देना, दबा देना, तह पर तह देना, खूब खाना, ठीक है। तरह देना, ख्याल ना करना, तंग करना, हैरान करना, तंग हाथ होना, निर्धन होना यानी कि गरीबी होना, तलवे चाटना या फिर सहलाना, खुशामद करना, चाटुकारिता करना, ठीक है। आगे है इसमें तिनके को पहाड़ करना यानी कि छोटी सी बात का बतंगड़ बनाना, एक तरीके से बड़ी बना देना उसको। देखिए तिल का ताड़ बनाना, छोटी बात को बड़ी बनाना, ठीक है, दोनों का अर्थ सेम ही है। तीन तेरह करना या फिर होना, नष्ट करना, तितर बितर करना, तूती बोलना, प्रसिद्ध होना, खूब चलना, ताड़ जाना, समझ जाना, तुक में तुक मिलाना, खुशामद के लिए बुरी भली सभी बातों का अनुमोदन करना यानी कि उनको एक्सेप्ट करना, उन्हें बढ़ावा देना, तेवर बदलना, क्रोध करना, ताना मारना, व्यंग्य वचन बोलना, ताक में रहना, खोज में रहना, तारे गिनना, दुशा दूरदशाग्रस्त होना, काफ़ी चोट पहुंचना, ठीक है। आगे है इसमें तोते की तरह आंखें फेरना, बेमुरौबत होना, ठीक है। थाली का बैगन होना, जिसका विचार स्थिर ना हो, ठीक है, जो कभी कुछ सोच रहा है, को कभी कुछ सोच रहा है, उसको आप कह सकते हैं थाली का बैगन। थूक कर चाटना, प्रतिज्ञा भंग करना, थू थू करना, घृणा करना, दम मारना, विश्राम होना, सॉरी विश्राम करना, दम में दम आना, राहत होना, दाल गलना, कामयाब होना, प्रयोजन सिद्ध होना, प्रयोजन होती है प्लानिंग। दूज का चांद होना, कम दर्शन होना, दाव खेलना, धोखा देना, दिन दूनी रात चौगनी, खूब उन्नति करना, दिनों दिन का फेर होना, बुरे दिन आना, दीदे का पानी ढल जाना, बेशर्म होना, दिमाग खाना, बकवास करना, दिल बढ़ाना, साहस बढ़ना। आगे है दिल टूटना, साहस टूटना, दुकान बढ़ाना, दुकान बंद करना, दूध के दांत ना टूटना, यानी कि ज्ञान और अनुभव का ना होना, ठीक है। अभी तो कहते हैं ना, अभी तो दूध के दांत भी नहीं टूटे, तो इसका मतलब ये नहीं कि सच में नहीं टूटे, इसका मतलब है कि उस पर्टिकुलर व्यक्ति की जिसकी बात हो रही है उसको ज्ञान और अनुभव का अभाव है उसमें, ठीक है। चलिए इसको इरेज कर देते हैं यहाँ से, ये वाला पढ़ेंगे। दूध का दूध पानी का पानी होना, निष्पक्ष न्याय, दाएं बाएं देखना, सावधान रहना या फिर होना, दिल दरिया होना, उदार होना। आगे बढ़ेंगे। दो कौड़ी का आदमी, गरीब या फिर नालायक। दो नाव पर पैर रखना, इधर भी उधर भी, दो पक्षों से मेल रखना। धता बताना, टालना या फिर भागना। धरती पर पाँव ना रखना, घमंडी होना, ठीक है। अगले पेज पर आएंगे और यहाँ पर पहला मुहावरा आपको दिख रहा है, धाक जमाना यानी कि रौब होना, धुआं सा मुंह होना, लज्जित होना, धूप में बाल सफ़ेद करना, बिना अनुभव प्राप्त किए बूढ़ा होना, ठीक है। धूल छानना, मारे मारे फिरना, धोबी का कुत्ता निकम्मा, धोली सॉरी धोती ढीली होना, डर जाना, नज़र पर चढ़ना, पसंद आ जाना, नाच नचाना, तंग करना, नुक्ताचीनी करना, दोष दिखाना, आलोचना करना, यानी कि नुक्ताचीनी करना, ठीक है। निन्यानवे के फेर में पड़ना, धन जमा करने के लिए चक्करों में पड़ना, ठीक है। नौ दो ग्यारह होना, बहुत ही आसान, भाग जाना। नज़र चुराना, आंखें चुराना, नमक अदा करना, फ़र्ज़ पूरा करना, प्रत्युपकार करना, ठीक है। नमक मिर्च लगाना, बड़ा चढ़ाकर कहना, नशा उतारना, घमंड उतारना, नदी नाव संयोग, ऐसी भेंट या मुलाकात जो इत्तेफाक से हो जाए उसे आप कहेंगे नदी नाव का संयोग, ठीक है। नसीब चमकना, भाग्य चमकना, नींद हराम होना, तंग आना या फिर सो ना सकना, नेकी और पूछ पूछ, बिना कहे ही भलाई करना। नेकी और पूछ पूछ का मतलब होता है बिना कहे कोई अगर भलाई करता है तो उसे कहेंगे नेकी और पूछ पूछ। पगड़ी उतरना, इज्जत उतारना, पगड़ी रखना, मान रखना, पॉकेट गरम करना, घूस देना, पहलू बचाना, कतरा कर निकल जाना, ठीक है। आगे है पत्ते की कहना, रहस्य या चुभती हुई काम की बात कहना, ठीक है। ये I think पत्ते होगा, पते की कहना जी, ये है पते की कहना। कहते हैं ना बात पते की, पते की मतलब रहस्य या चुभती हुई बात। आगे है पानी उतरना, इसका हमने पढ़ लिया, बेइज्जत करना, पानी का बुलबुला क्षणभंगुर वस्तु, ठीक है। पानी का जो बुलबुला होता है वो क्षण भर में गायब हो जाता है, इसलिए पानी के बुलबुले का मतलब होता है क्षणभंगुर वस्तु। पानी देना, तर्पण करना या फिर सींचना, पानी ना मांगना, तत्काल मर जाना, पानी पर नींव डालना, ऐसी वस्तु को आधार बनाना जो टिकाऊ ना हो, ठीक है। समझते हुए चलेंगे। पानी पानी होना, बहुत लज्जित होना या अधिक लज्जित होना, पानी पानी करना, लज्जित करना, पानी पीकर जाति पूछना, कोई काम कर चुकने के बाद उसके औचित्य का निर्णय करना, ठीक है, यानी कि एक तरीके से अपना काम निकाल लेना। पानी रखना, मर्यादा की रक्षा करना, पानी में आग लगाना, असंभव कार्य करना, पानी लगना, स्थान विशेष के बुरे वातावरण का असर होना, ठीक है ना। हवा लग गई, पानी लग गया, तो इन्हीं चीज़ों के लिए प्रयोग किया जाता है कि किसी स्थान विशेष के बुरे का वातावरण का असर होना। पानी करना, सरल कर देना, पानी लेना, अप्रतिष्ठित करना, ठीक है। पानी की तरह बहना, अंधाधुन करना, पानी फिर जाना, बर्बाद हो जाना। कितना पानी फिर गया सारी मेहनत पे, तो सच में तो पानी नहीं फिरा। पानी फिरने का मतलब है बर्बाद हो जाना। पापड़ बेलना, दुख से दिन काटना, पोल खुलना, रहस्य प्रकट करना, पो बाहरा होना, खूब लाभ होना, पेट में चूहे कूदना या फिर दौड़ना, भूख से परेशान होना, ठीक है। अब इसी पेज पर ऊपर की तरफ देखेंगे।
ये पीठ ठोकना, साहस बंधाना, पुरानी लकीर का फ़कीर होना, पुरानी लकीर पीटना, पुरानी चाल मानना, पांचों उंगलियां घी में पूरा लाभ होना, पैर पकड़ना, क्षमा चाहना, पीठ दिखलाना, पलायन करना, ठीक है। फूल ना समाना, फूला ना समाने का मतलब होता है बहुत प्रसन्न होना, बहुत खुश होना। फूलना फलना, उन्नति करना, फूटी आँखों ना भाना, तनिक भी ना सुहाना, ठीक है। फफोले फोड़ना, वैर साधना, फबतियाँ कसना यानी कि ताना मारना या फिर चुभती बात कहना, फूक फूक कर कदम रखना, सावधान होकर काम करना, फूल झड़ना, मधुर बोलना, बगुला भगत कपटी, बगुला भगत किसे कहेंगे? जो कपटी हो, नकली हो, ढोंगी हो। बगले झांकना, बचाव का रास्ता ढूंढना, बंदर घुड़की देना, धमकाना, ठीक है। बहती गंगा में हाथ धोना, वह मौका हाथ से ना जाने देना जिससे सभी लाभ उठाते हैं। बाग बाग होना, खुश होना, बांसों उछालना, काफ़ी खुश होना, बाजार गर्म होना, सरगर्मी होना या फिर तेज़ी होना, बात का धनी, वादे का पक्का, ठीक है, दृढ़ प्रतिज्ञा। बात की बात में अतिशीघ्र, बात चलाना, चर्चा करना, बात ना पूछना, निरादर करना, बात पर ना जाना, विश्वास ना करना, बात बताना, बात बनाना, बहाना बनाना, कहते हैं ना बात बनाते रहते हो बस। तो किसी से भी आप इस शब्द का प्रयोग करते हैं तो इसका मतलब आप कहना चाह रहे हैं कि बहाना बनाना। बात रहना, वचन पूरा करना, बातों में उड़ाना, हंसी मजाक में उड़ा देना, बात पी जाना, बर्दाश्त करना, सुनकर भी ध्यान ना देना, बाएं हाथ का खेल, सरल होना, बाल की खाल निकालना, छिद्रान्वेषण होना, बालों की भीत, शीघ्र नष्ट होने वाली चीज़, बेसिर पैर की बात, निराधार बात यानी कि जिसका कोई वजूद मतलब जिसका कोई अर्थ ही नहीं है, निरर्थक है, जो रेलिवेंट ही नहीं है। बोलबाला होना, प्रसिद्ध होना, भाड़े का टट्टू, गया बीता, भीगी बिल्ली बनना, लाचार होना, भेड़िया सधान, भेड़िया दसान होना, आई रिपीट, भेड़िया दसान होना, देखा देखी करना यानी नकल करना, भाड़ झोंकना, समय नष्ट करना, भूत चढ़ना या फिर सवार होना, किसी बात की ज़िद पकड़ना या फिर रंज के मारे आगा पीछे भूल जाना, ठीक है। भारी लगना, असह्य होना, भनक पड़ना, उड़ती हुई खबर सुनना, मर मिटना, बर्बाद होना, मांस नोचना, तंग करना, मिट्टी के मोल बिकना, बहुत सस्ता होना, मुट्ठी गरम करना, घूस देना, मोम हो जाना, बहुत नरम बन जाना, मन फट जाना, विराग होना, फीका पड़ना, ठीक है। अगले पेज पे चलेंगे, वन थर्टी फोर पेज है ये, और यहाँ पर ऊपर की तरफ आपको दे रखा है मिट्टी में मिलना, नष्ट होना, मन चलना, इच्छा होना, मन के लड्डू खाना, व्यर्थ की आशा पर प्रसन्न होना, मैदान साफ होना, मार्ग में बाधा ना होना, मीन मेक करना, व्यर्थ तर्क, मैदान मारना, विजय प्राप्त करना, मन खट्टा होना, मन फिर जाना, मिट्टी पलीत करना, जलील करना, ठीक है। मोटा आसामी यानी कि मालदार आदमी, मुठभेड़ होना, मुकाबला होना, यशगान होता है प्रशंसा करना या फिर एहसान मानना, यश मनाना, यश मानना, कृतज्ञ होना, युग युग यानी कि बहुत दिनों तक, ठीक है। युग धर्म समय के अनुसार चाल या फिर व्यवहार, युगांतर यानी कि उपस्थित, युगांतर उपस्थित करना, किसी पुरानी प्रथा को हटाकर उसके स्थान पर नई प्रथा चलाना यानी कि युगांतर उपस्थित करना। रंग जमना, धाग जमना, रंग में भंग होना, आनंद में विघ्न पड़ना, रंग उतरना, फीका होना, रंग लाना, प्रभाव दिखाना, रंग बदलना, परिवर्तन होना, ठीक है। आगे बढ़ेंगे। रंगा सियार, ढोंगी, रफू चक्कर होना, भाग जाना, रसातल चल आ, चला जाना, रसातल चले जाना, एकदम नष्ट हो जाना, राई से पर्वत होना, छोटे से बड़ा होना, रीढ़ टूटना, आधार समाप्त होना, रोटियां तोड़ना, बैठे बैठे खाना। कितने फ्री की रोटी तोड़ रहे हो, तोड़ रहा है, ठीक है, तो इसका मतलब है बैठे बैठे खा रहे हो। रोना रोना, दुखड़ा सुनाना, लंगोटी पर फाक खेलना, अल्प साधन होते हुए भी विलासी होना, लाख से लीक होना, कुछ ना रह जाना, लाले पड़ना, मोहताज होना, लुटिया डुबोना, काम बिगाड़ना, लोहा बजाना, युद्ध होना, लेने के देने पड़ना, लाभ के बदले हानि होना, लंगोटिया यार यानी कि बचपन का दोस्त, लहू होना, मुग्ध होना, लोहे के चने चबाना, कठिन काम करना, लग्गी से घास डालना, दूसरों पर टालना, लल्लो चप्पो करना यानी खुशामद करना, चिचोरी करना, ठीक है। लहू का घूंट पीना, बर्दाश्त करना यानी कि लहू होता है खून का घूंट पीना, लाल पीला होना, रंज होना, लोहा मानना, श्रेष्ठता स्वीकार करना। आगे है वचन हारना, जबान हारना, वचन देना, जना जबान देना, वक्त पर काम आना, विपत्ति में मदद करना, ठीक है। शर्म से गड़ जाना, अधिक लज्जित होना, शर्म से पानी पानी होने का मतलब है बहुत लजाना, शान में बट्टा लगाना, इज्जत में धब्बा लगाना, शेखी बगाड़ना यानी कि डींग हाँकना, ठीक है। इसी पेज पर ऊपर की तरफ देखेंगे जो अगला मुहावरा है ये शैतान की आंत बहुत बड़ा, शैतान की खाला झगड़ालू स्त्री, शिकार हाथ लगना, आसामी मिलना, श्री गणेश करना आरंभ करना, शटराग यानी कि खटराग अलापना, रोना गाना बखेड़ा शुरू करना, झंझट करना, सब्ज बाग दिखाना, बड़ी बड़ी आशाएं दिलाना, सिक्का जमाना, प्रभुत्व जमाना, सितारा चमकना या फिर बुलंद होना, इसका मतलब होता है भाग्योदय होना, भाग्य का उदय होना, ठीक है। सिप्पा भिड़ाना, उपाय करना, सात पाँच करना, आगे पीछे करना, सुबह का चिराग होना, समाप्ति पर आना, सैकड़ों घने पानी पड़ना, लज्जित होना, ठीक है। एक मिनट जी, आगे बढ़ाते हैं इसको और रीड करेंगे। ये वाला सन्नाटे में आना, इसका मतलब होता है स्तब्ध हो जाना, ठीक है, सकते में आना एक तरीके से। इसके बाद है यहाँ पर सब धान बाईस पसेरी, यानी कि सबके साथ एक सा व्यवहार, सब कुछ बराबर समझना सबको। हाथ के तोते उड़ना, अचानक शोक समाचार सुनकर स्तब्ध हो जाना यानी कि हैरान हो जाना, होश उड़ जाना, घबरा जाना यानी घबरा जाना, हक्का बक्का रह जाना, भौचक रह जाना, हजामत बनाना, ठगना लूटना, हवा लगना, संगति का प्रभाव, ठीक है। अभी बताया भी था मैंने आपको थोड़ी देर पहले इसके बारे में। हवा लगना, पानी लगना का मतलब होता है संगति का प्रभाव। हवा खिलाना यानी कि कहीं भेजना, हड्डी पसली दुरुस्त करना, खूब मारना, हड़प जाना, हजम कर जाना, हल्का होना, तुच्छ होना या फिर कम होना, हल्दी गुड़ पिलाना, खूब मारना, हवा पर उड़ना इतराना, ठीक है। हथियार डाल देना यानी कि हार मान लेना, हृदय पसीजना, दयाद्र होना या फिर द्रवित होना, ठीक है, हृदय का पिघल जाना। आगे इसमें है मिथकीय ऐतिहासिक नामों से संबंधित मुहावरे, ठीक है, और इसको पढ़ लेते हैं। अलाउद्दीन का चिराग यानी कि आश्चर्यजनक वस्तु, इंद्र का अखाड़ा यानी कि रास रंग से भरी सभा, इंद्रासन की परी बहुत सुंदर स्त्री, कर्ण का दान महादान, कारू का खजाना अतुल धनराशि, कुबेर का धन अतुल धनराशि, कुंभकर्णी नींद यानी कि बहुत गहरी नींद, ठीक है। कुंभकर्ण जो था बहुत गहरा सोता था ना, उसे किसी चीज़ की फिक्र नहीं थी, लापरवाह भी था। गोबर गणेश यानी कि मूर्ख बुद्धू निकम्मा व्यक्ति, गोरख धंधा बखेड़ा या फिर झंझट, चाणक्य नीति कुटिल नीति, छुपा रुस्तम असाधारण किंतु अप्रसिद्ध गुणी, तीस मार खान बनना अपने आप को बहुत शूरवीर समझना, शेखी बघारना, ठीक है।
आगे है तुगलकी फरमान, जनता को सुविधा असुविधा का ख्याल किए बिना जारी किया गया शासन आदेश को कहेंगे तुगलकी तुगलकी फरमान। आगे है दुर्वासा का रूप, बहुत क्रोध करना, दुर्वासा का शाप, उग्र शाप। अगले पेज पे चलेंगे, पेज नंबर 135 है ये lucent की सामान्य हिंदी किताब का। यहाँ पर लिखा है धन कुबेर, इसका अर्थ होगा अधिक धनवान। ठीक है, आपको दिख नहीं रहा होगा, दिखा देती हूँ मैं, ये देखिए। ठीक है, अगला इसमें नादिर शाही हुक्म यानी कि मनमाना हुक्म। नारद मुनि, इधर उधर की बातें कहकर कलह कराने वाला व्यक्ति। परशुराम का अर्थ होगा परशुराम का कोप यानी कि अत्याधिक क्रोध। पांचाली चीर, बड़ी लंबी समाप्त ना होने वाली वस्तु। ठीक है, पांचाली कौन थी? द्रौपदी। ब्रह्मपाश यानी कि फांस, अत्याधिक मजबूत फंदा। भगीरथी प्रयत्न, बहुत बड़ा प्रयत्न। भीष्म प्रतिज्ञा, कठोर प्रतिज्ञा। महाभारत, भयंकर झगड़ा या फिर भयंकर युद्ध। ठीक है, बोल देते ना महाभारत हो रही है, अब भाई सच में तो महाभारत नहीं हो रही होगी कहीं, इसका मतलब होता है खूब लड़ाई झगड़ा। महाभारत मचाना, खूब लड़ाई झगड़ा होना, महाभारत मचाना, ये रिपीट हो गया यहाँ पर। मचना मचाना देखिए एक ही बात है, खूब लड़ाई होना। यमलोक भेजना, मार डालना। राम कहानी, अपनी कहानी आप बीती, राम जाने मुझे नहीं मालूम, एक प्रकार की शपथ खाना। राम नाम सत्य होना यानी कि मर जाना। रामबाण, तुरंत प्रभाव दिखाने या कभी ना चुकने वाली चीज़। ऊपर की तरफ देखेंगे ये रामबाण औषध यानी कि अचूक दवा। राम राज्य, ऐसा राज्य जिसमें बहुत सुख हो या फिर सब सुखी हो। राम राम करना, नमस्कार करना, भगवान का नाम जपना। ठीक है, लंका कांड यानी कि भयंकर विनाश। लंका ढहना, किसी का सत्यानाश कर देना। लक्ष्मण रेखा, अलंघ्य सीमा या फिर मर्यादा जिसको पार नहीं करना चाहिए। विभीषण, घर का भेदी या फिर भेदिया। शेख चिल्ली के इरादे यानी कि हवाई योजना, अमल में ना आने वाले, कार्य रूप में परिणत ना होने वाले इरादे। ठीक है, यानी कि जो सक्सेसफुल ना हो ऐसे इरादों को कहेंगे शेख चिल्ली के इरादे। श्री गणेश करना यानी कि आरंभ करना। शनिचर सवार होना, दुर्भाग्य आना या फिर बुरे दिन आना। सुदामा की कुटिया, गरीब की झोपड़ी। हमीर हट, अनूठी आन। हातिम ताई यानी कि दानशील और परोपकारी। ठीक है, तो ये थे lucent सामान्य हिंदी के सभी muhavare और उनके अर्थ जो कि आज इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट करवा चुकी हूँ। ठीक है, वीडियो पार्ट वन और Part 2 ज़रूर देख लेना। ठीक है, थर्ड वाला ये था ही और लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। अगली वीडियो में हम करेंगे इस चैप्टर के वस्तुनिष्ठ प्रश्न यानी कि मुहावरों से संबंधित सभी तरह के mcq। तो बने रहिए हमारे साथ, जुड़े रहिए। मैं सोनाली सिंह लेकर आऊँगी आपके लिए बेहतरीन से बेहतरीन कंटेंट। ख्याल रखिए, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। Thanks for watching.